एक तरफ जहां सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों ही डुमरी उपचुनाव की तैयारियों में लगा हुआ है, वहीं दूसरी तरफ सत्ता पक्ष की तरफ से झारखंड समन्वय समिति के सदस्य यहां आज राजभवन पहुंचे। जी हां, जिन तीन विधेयकों को राजभवन से लौटाया गया था, 1932 खतियान, मॉब लिंचिंग बिल और 27% ओबीसी आरक्षण, उन तीनों ही बिल पर एक बार फिर से राज्यपाल से बातचीत करने के लिए झारखंड समन्वय समिति के सदस्य राजभवन पहुंचे। हालांकि राजभवन में कोई मौजूद नहीं था, ना तो राज्यपाल मौजूद थे और ना ही कोई अधिकारी मौजूद थे, जिसके बाद यहाँ सुरक्षा कर्मियों के द्वारा रिसीविंग कराकर समन्वय समिति के सदस्य वापस लौटते हैं। मीडिया से उन्होंने बातचीत की और सीधे तौर पर निशाना साधा है केंद्र सरकार पर। जी हाँ, उनका सीधे तौर पर कहना है कि जो भी गतिविधि हो रही है, राज्यपाल बिना संदेश के तीनों विधेयक लौटा देते हैं, तो वो चाहते ही नहीं है कि जिस आंदोलन की बदौलत झारखंड का निर्माण हुआ उस आंदोलन को सफलता प्राप्त हो।
हो सकता है थोड़ा देर आए, एक न एक दिन राजभवन का बुलावा आएगा हमें भी। बिल्कुल आप उसी को समझिए। जहाँ तक हम लोगों का विषय है वो सीधा विषय ये है कि जब राजभवन को कोई विधेयक आता है विधानसभा से, तो उसके बाद उस पर उदासीन रवैया अपनाते हुए जहां भेजना है वहां न भेज करके दूसरे जगह पर बगैर संदेश दिए हुए भेजना, इससे ये स्पष्ट होता है कि राजभवन एक विशेष मंशा के साथ काम कर रहा है। और जो हम लोगों को 27% आरक्षण या ओबीसी एसटी एससी का आरक्षण देना चाहते हैं, जो 1932 के खतियान की बात करते हैं वो, और मॉब लिंचिंग की बात करते हैं, वो कहीं ना कहीं उसमें हमें फेल कराने की कोशिश हो रही है। और महामहिम राज्यपाल जी को हम लोगों ने पत्र दिया तो ठीक है, आपके पास समय नहीं है मत मिलिए, लेकिन 5 दिन के बाद तो समय होगा। अगर आप ये दे देते कि नहीं आपसे मैं 8 तारीख को मिलूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, हमें आने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब यहाँ कांस्टेबल को हम लोग पकड़ा के जा रहे हैं इसलिए कि कोई अधिकारी भी नहीं है।
आप इसी से साफ समझ लीजिए कि न कहीं न कहीं राजभवन पॉलिटिकल अपने किसी पॉलिटिकल पार्टी को लाभ पहुंचाने के लिए कहें या पॉलिटिकल पार्टी के इशारे के अनुसार आपका राजभवन भी राजनीति करने में लग गया।
आप लोग भी तो राजनीति कर रहे हैं डुमरी चुनाव के पहले लाकर।
नहीं नहीं, इसके संबंध में आज हम लोग यहाँ पर दे करके जा रहे हैं। नहीं नहीं, बुलाना तो होगा ही, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि राज्य के ज्वलंत मुद्दे हैं। महामहिम राज्यपाल इसको शायद संज्ञान में लेंगे और बुलाएंगे।
महामहिम से हम लोगों ने राज्य समन्वय समिति के तरफ से राज्यपाल महोदय को हम लोगों ने अनुरोध किया था कि समन्वय समिति के प्रतिनिधि मंडल आपसे मिलना चाहते हैं, लेकिन उस पत्र के जवाब में हम लोगों को किसी तरह की सूचना प्राप्त नहीं हुई और आज का ही समय हम लोगों ने मांगा था। आज राज्य समन्वय समिति के प्रतिनिधिमंडल आपके समक्ष है। हम लोगों ने जब राजभवन से इसकी सूचना प्राप्त करनी चाहिए तो उन्होंने स्पष्ट तौर पे कहा कि महामहिम यहाँ उपलब्ध नहीं है और OSD लोग भी छुट्टी पे हैं। सबसे बड़ी बात है कि राज्य समन्वय समिति के तरफ से 2 दिन पहले हम लोगों ने राजभवन को सूचना दी थी कि हम लोग 3 तारीख को मिलना चाहते हैं और गंभीर विषय है और इस गंभीर विषय से पूरा झारखंड राज्य और झारखंड राज्य के वासी प्रभावित हो रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम लोगों को राजभवन के तरफ से समय नहीं उपलब्ध कराया गया। और जब हम लोग यहाँ पहुँचे तो स्पष्ट तौर पे ये कहा गया कि OSD और सभी वरीय पदाधिकारी भी छुट्टी पर हैं। साथियों, आप लोगों को ज्ञात होगा कि 10 जून को माननीय गुरु जी के नेतृत्व में, गुरु जी की अध्यक्षता में राज्य समन्वय समिति की एक बैठक हुई थी और उस बैठक में कई ऐसे मुद्दे जो राज्य के विकास से संबंधित थे, राज्यवासियों की अपेक्षा से संबंधित थे और यूं कहें कि जो काफ़ी लंबे अरसे से जो मांग राज्यवासियों की थी, उन सभी मुद्दों पर हम लोगों ने चर्चा किया था और चर्चा के उपरांत यह निर्णय लिया गया था कि राज्य सरकार और राज्य के राज्यपाल महोदय को हम लोग उस विषय से अवगत कराएंगे और हम लोग अनुरोध करेंगे कि उन विषयों पर वो स्थिति स्पष्ट करें।
Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।